गुड आफ्टरनून फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल virtuous में। तो एक फ्रिक्वेंटली आस्क्ड जो टॉपिक है जिस पे सभी स्टूडेंट्स की नज़रें हैं, SBI Clerk pre के लिए एडमिट कार्ड की। अब कल पूरे दिन से ग्रुप में हलचल चल रही थी, आपस में स्टूडेंट्स का डिस्कशन कि आज एडमिट कार्ड आएगा, कल एडमिट कार्ड आएगा, प्लस बहुत सारे लोगों के स्पेकुलेशंस के 10 तारीख 11 और 13 जुलाई को एग्ज़ाम कंडक्ट होने वाला, एग्ज़ाम डेट्स हैं, डिफरेंट प्लेटफॉर्म से उनको पता चला है। तो ये डिस्कशन चल रहा था कल पूरे दिन। और आज सुबह भी काफ़ी स्टूडेंट्स के मैसेज आए कि सर क्या आज एसबीआई के ऑफिशियल वेबसाइट पे एडमिट कार्ड आ सकता है। तो देखो यार, टू बी ऑनेस्ट ऐसा कुछ मेरे को तो नहीं पता है, आ, जब तक ऑफिशियल प्लेटफॉर्म पे आएगा नहीं तब तक श्योरिटी से कुछ नहीं बोला जा सकता। बट इसके रिगार्डिंग मैंने अपना ओपिनियन पहले भी कई वीडियोस में दे लिया है कि क्योंकि आ, बहुत सारे एग्ज़ाम सब जुलाई में कंडक्ट करवाए जा रहे हैं, तो कोई रीज़न नहीं है कि SBI Clerk pre का भी एग्ज़ाम जुलाई में कंडक्ट नहीं करवाया जा सकता। अब ये स्टार्टिंग ऑफ जुलाई होगा, सेकेंड वीक ऑफ जुलाई होगा या थर्ड वीक ऑफ जुलाई आएगा, ये टाइम ही बताएगा। बट uh, कोशिश एसबीआई यही करेगा कि जल्दी से जल्दी एग्ज़ाम कंडक्ट करवाए जा सके, जिससे कि अपना शेड्यूल मेंटेन कर सके, क्योंकि इकतीस जुलाई को मेंस का जो शेड्यूल्ड है वो उसी टाइम पर हो, उस टाइम पर भी ना हो तो उससे ज़्यादा लेट ना हो। तो स्टिल यार मेरे को ऐसा लगता है कि पहले दो वीक में एग्ज़ाम होने की अच्छी पॉसिबिलिटी है। ऑल्दो अभी तक एडमिट कार्ड आया नहीं है, बट क्योंकि एसबीआई को आप जानते हैं यार, एसबीआई से ज़्यादा सरप्राइज़ और कोई बैंक नहीं देता है, तो हो सकता है कुछ दिन पहले एडमिट कार्ड निकाल के आप लोगों से एग्ज़ाम कंडक्ट करवा ले, कोई बड़ी बात नहीं है। एसबीआई कुछ भी कर सकता है, आप लोगों को पता है लास्ट टाइम भी उन्होंने क्या किया था, बहुत कम समय दिया था, आ, तो इस साल भी ऐसा हो सकता है। बस आप लोग अपनी प्रिपरेशन पे फोकस रहिए। अब इस वीडियो पे आपने क्यों क्लिक किया, इसलिए क्लिक किया कि सर कुछ नई बात बताएंगे, कुछ डेट्स बता देंगे एग्जैक्ट। यार देखो ऐसा तो मैंने टाइटल भी नहीं रखा और ऐसा कुछ इन्फॉर्मेशन मेरे पास है भी नहीं। अब पॉसिबिलिटी मैं बोल सकता हूँ कि हाँ, जुलाई के आ, पहले दो हफ्ते के अंदर पॉसिबिलिटी है एग्ज़ाम कंडक्ट करवाने के लिए। और जो डेट्स रूमर्स जो चल रहे हैं डिफरेंट प्लेटफॉर्म से वो ट्रू हो भी सकते हैं, नहीं भी हो सकते हैं, मुझे ऐसे कोई श्योरिटी है नहीं। ऑल्दो रिस्ट्रिक्शन ऑलमोस्ट अब सभी स्टेट्स में लिफ्ट हो चुकी है, चीज़ें नॉर्मल की तरफ काफ़ी बढ़ चुकी है। जैसे राजस्थान में भी अगर अपने बात करें तो बहुत बहुत मिनिमम मिनिमम केसेस आ रहे हैं। आ, बाकी स्टेट्स में देखें तो बाकी स्टेट में भी नंबर काफ़ी ज़्यादा लो हैं। तो अब जुलाई में अच्छी खासी अच्छी खासी पॉसिबिलिटी बन रही है कि एग्ज़ाम आपका हो जाएगा और एडमिट कार्ड इसके चलते किसी भी दिन रिलीज़ हो सकता है। हो सकता है आज रिलीज़ हो जाए, कल हो जाए, इस वीक के एंड तक रिलीज़ हो जाए। तो बस आप नज़र रखिए और साथ ही साथ प्रिपरेशन में कोई फ़र्क मत आने दीजिए, क्योंकि जुलाई में एग्ज़ाम होगा उसकी पॉसिबिलिटी बहुत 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 हाई है। मतलब मोस्ट सर्टेन मुझे ऐसा लगता है कि जुलाई में एग्ज़ाम प्री का हो जाएगा। तो आप लोगों के पास ज़्यादा समय नहीं है, तो ढील ना बरते।
फुल इंटेंसिटी के साथ प्रिपरेशन कीजिए। एक बार एडमिट कार्ड आ जाता है ना तो S B I clerk pre specific अपने एक बढ़िया सी सीरीज स्टार्ट करेंगे, जिसमें S B I clerk level के मॉक टेस्ट अपने करेंगे, लाइव मॉक्स देंगे, ठीक है। पर एक बार एडमिट कार्ड आने दीजिए, उसके बाद मैं उस कोर्स के बारे में आपको बताऊंगा। तब तक के लिए प्रिपरेशन पे फोकस कीजिए। और जो आप सोच रहे हैं कि जुलाई में एग्ज़ाम हो सकता है, बिल्कुल सही है। आप लोगों के डिस्कशन मैंने देखे, आप मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स का जो एनालिसिस है वो करेक्ट है। तो हो सकता है second week by second week of July आप एग्ज़ाम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। इसी के रिगार्डिंग एडमिट कार्ड आजकल में कभी भी आ सकता है, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, आज के सेशन में इतना ही। Now that's all for today session. ठीक है।